हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको हरी मिर्च का अचार बनाने का ऐसा तरीका बताऊंगा। इस अचार को आप कम से कम एक साल तक स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होगा और इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही बेहतरीन आएगा। तो आपने वीडियो को पूरा देखना है, लास्ट तक देखना है, तभी आप प्रॉपर तरीके से इसको बनाना सीख पाएंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले 500 ग्राम यहाँ मैंने हरी मिर्च ली है। जो मिर्ची है ये लेस स्पाइसी वाली मिर्च है, मोटी मिर्च होती है, इसमें तीखापन बिल्कुल भी नहीं होता है, तो इसका आप यूज़ कीजिएगा। आप थोड़ी सी डालना चाहें इसमें तीखे वाली मिर्च भी डाल सकते हैं। मिर्ची को आपने सबसे पहले ना अच्छी तरह से धोना होता है, इसके बाहर से बिल्कुल भी डस्ट वगैरह नहीं लगी होनी चाहिए। अच्छी तरह से कम से कम दो पानी से इसको धो लीजिए। धोने के बाद आपने इसको ना एक कपड़े के ऊपर डाल देना है सूखने के लिए और कम से कम इसको आधे घंटे तक पंखे के नीचे सूखने के लिए रख दीजिए, ताकि इसमें जो बाहर से पानी लगा होगा ना पूरी तरह से सूख जाए। आप चाहें इसको थोड़ी देर के लिए धूप में भी डाल सकते हैं सूखने के लिए। तो देख सकते हैं मिर्ची का जो पूरा पानी है बाहर से सूख चुका है। इसके बाद आपने इसके जो डंठल है ना उनको काट देना है। तो इस तरह से डंठल को काट दीजिए और आपने इसकी ना मिर्ची की कटिंग करनी है। तो यहाँ पे मैं छोटे छोटे पीसेज में काट रहा हूँ, आप इसके थोड़े से बड़े पीसेज करना चाहें थोड़े बड़े पीसेज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसी तरह से आपने सारी की सारी मिर्ची काट लेनी है। इसके बाद आपने इसको फिर से दस मिनट तक ना पंखे के नीचे रख देना है, ताकि इसका बाहर का जो मॉइस्चर पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। अब मिर्ची को मैंने बाउल में डाल दिया है। इसमें नमक ऐड करेंगे। जब भी आप कोई भी अचार बनाते हैं नमक का यूज़ उसमें थोड़ा सा ज़्यादा किया जाता है, इससे ना अचार जल्दी ख़राब नहीं होता है। तो देखिए तीन चम्मच भर के यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। चार से पाँच बड़े चम्मच आपने इसमें नींबू का रस ऐड करना है, या फिर आप इसमें वाइट विनेगर ऐड कीजिए। इससे क्या होगा, अचार में खट्टा टेस्ट भी आ जाएगा और अचार काफ़ी टाइम तक ख़राब भी नहीं होता है। अच्छी तरह से नमक और नींबू के रस के साथ मिक्स कर लेते हैं मिर्चों को। इसके बाद आपने कोई भी एक कांच का जार लेना है या फिर कोई प्लास्टिक का जार ले लीजिए। इन मिर्चों को आपने ना उस जार में डाल देना है। तो यहाँ मेरे पास प्लास्टिक का जार है, तो ये देखिए सारी की सारी मिर्चें यहाँ मैंने डाल दी हैं जार के अंदर। और इसमें आपने ना जो देखिए नींबू का रस बच जाएगा वो भी ऊपर से डाल देना है और एक चम्मच आप इसमें ऊपर से ना नमक का और ऐड कर दीजिए और अच्छी तरह से आपने जार को ना ऊपर से बंद कर देना है। कम से कम 24 घंटे तक आपने ना इसी तरह से इन मिर्चों को छोड़ देना है नींबू के रस और नमक के साथ में। इससे क्या होगा, एक तो मिर्चें सॉफ्ट हो जाएंगी और दूसरा आपका अचार ना लॉन्ग टाइम तक ख़राब नहीं होगा। तो ओके देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पे मिर्चों को कवर कर दिया है। अब इसके बाद अचारी मसाला बना लेते हैं। यहाँ पे देखिए दो बड़े चम्मच यहाँ मैंने राई डाल ली है, आप चाहें राई का यूज़ कर सकते हैं। दो चम्मच ही यहाँ पे मैं saunf का यूज़ कर रहा हूँ, मोटे वाली saunf का यूज़ करना है। एक छोटा चम्मच मेथी दाना लीजिए और आधा चम्मच आपने कलौंजी लेनी है यहाँ पे। तो ये जो मसाले हैं इनको आपने ड्राई रोस्ट करना है। तो मसालों में थोड़े से और मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच आप साबुत जीरा और एक चम्मच साबुत धनिया लीजिए, पैन में डाल दीजिए। चार छोटे चम्मच आपने इसमें मोटे वाली saunf ऐड करनी है। आप चाहें इसमें थोड़ी बारीक saunf भी डाल सकते हैं, डालना चाहें यहाँ पे। तो ये देखिए चार चम्मच मैंने saunf ऐड कर दिया है।
थोड़ी सी आप इसमें ना मेथी ऐड कर दीजिए, एक छोटा चम्मच मेथी का डालना है, ज़्यादा मेथी यूज़ नहीं करनी है, इसमें कड़वा टेस्ट आ जाता है। एक छोटा चम्मच मैंने इसमें पीले वाली सरसों ऐड की है, आप चाहें काली सरसों भी डाल सकते हैं, पीले वाली सरसों ना मिले। मसालों को आपने हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेना है ताकि इनके अंदर जो मॉइस्चर है वो कम हो जाए और दूसरा इनका जो फ्लेवर है वो भी एक्टिवेट हो जाए। तो ये देखिए हल्का सा मसालों का कलर चेंज हो चुका है। इनको आप ठंडा होने के लिए प्लेट में निकाल दीजिए और जो राई दाल ली है वो भी आपने इसी तरह से हल्की सी ड्राई रोस्ट कर लेनी है। ज़्यादा देर आपने इसको ड्राई रोस्ट नहीं करना है, तीस सेकंड से लेके एक मिनट तक आप इसको ड्राई रोस्ट कीजिए। और जो कलौंजी ली थी इसके बाद आपने इसमें कलौंजी भी मिक्स कर देनी है। तो आप कभी भी कोई भी अचार बनाते हैं, राई दाल और कलौंजी जो है उसको पीस के नहीं डालना है, इनको पीस के डालेंगे अचार में कड़वा टेस्ट आ जाता है। और यहाँ पे जो हमारा पहले हमने मसाला ड्राई रोस्ट किया था ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद आपने इस मसाले को ना दरदरा सा ग्राइंड करना है, एकदम फाइन आपने इसका पाउडर नहीं बनाना है। ये देखिए इस तरह से आप इसको दरदरा सा ग्राइंड कर लीजिए। और मिर्ची के अचार में आप थोड़ा सा अदरक और लहसुन ऐड कीजिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इनसे। तो यहाँ पे मैंने देखिए थोड़ा अदरक और लहसुन लिया है। यहाँ मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है, उसमें आधा कप आप सरसों का तेल ऐड कर दीजिए। अचार जो है सरसों के तेल में ही अच्छा बनता है। सरसों के तेल में आपने सीधा ही लहसुन ऐड कर देना है। थोड़ी सी आप इसमें हींग ऐड कीजिए, हींग भी अच्छी होती है अचार में और अच्छा फ्लेवर भी आता है इससे। और देखिए एकदम लो फ्लेम में आपने लहसुन को थोड़ा सा पका लेना है ताकि लहसुन में जो मॉइस्चर है ना वो कम हो जाए, उससे क्या होगा अचार ख़राब नहीं होगा। इसके बाद आपने इसमें लंबा लंबा कटा हुआ अदरक भी ऐड कर देना है। अदरक को आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं अचार में। और अदरक को भी थोड़ी देर आप यहाँ पे पका लीजिए। गैस की फ्लेम आपने ना मीडियम रखनी है। तो ये देखिए अदरक और लहसुन को अच्छी तरह से मैंने पका लिया है, सॉफ्ट हो चुके हैं। इसके बाद आपने इनको एक बाउल में निकाल लेना है और इस मिक्सचर को आप थोड़ा सा ना ठंडा होने दीजिए। जैसे आपका मिक्सचर थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, आधा चम्मच आप इसमें हल्दी पाउडर ऐड कीजिए, आधा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है। नमक और हल्दी पाउडर को अच्छी तरह से अदरक और लहसुन के साथ मिक्स कर लीजिए। और ये देखिए मिक्स करने के बाद आपने इसमें बाकी बचे हुए जो मसाले होते हैं अचार में वो भी ऐड करने हैं। डेढ़ बड़ा चम्मच आपने इसमें kashmiri mirch powder ऐड करना है, इससे क्या होगा अच्छा कलर आएगा अचार में। और इसको भी अच्छी तरह से आप यहाँ पे मिक्स कर लीजिए। और आपने जो मसाला पीस के रखा होगा वो भी ऐड कर देना इसके अंदर। और सारे का सारा देखिए मसाला मैंने डाल दिया है। अभी जो अचारी मसाला है ना मिर्ची के अचार के लिए, ये भी आपने पिछले दिन ही बना के रख देना है। जिस दिन आपने मिर्ची को नींबू और नमक के साथ मिक्स करके रखा होगा, इससे क्या होगा ये जो मसाले है ना अच्छी तरह से फूलना शुरू हो जाते हैं। और ये देखिए जो हमने राई दाल रखी थी ड्राई रोस्ट करके, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। राई दाल को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब इस मसाले को अच्छी तरह से कवर करके आप एक जगह में रख दीजिए। इसको ऊपर से क्लीन फॉइल से कवर करके रखना है ताकि सारे मसाले अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ। और ये देखिए चौबीस घंटे का दिखाता हूँ, जो मिर्चें हैं उनका जो कलर है वो चेंज हो चुका है और वो गलना भी शुरू हो चुकी हैं। अगर आप इनको और सॉफ्ट करना चाहते हैं, दो से तीन दिन तक आप इसी मिक्सचर में छोड़ दीजिए, एकदम सॉफ्ट हो जाती हैं। तो चलिए इनको चौबीस घंटे के बाद एक बॉल में निकाल लेते हैं।
और अच्छी तरह से इनको एक बार मिक्स भी कर लेते हैं। तो ये मिर्ची का अचार बनाने का एकदम परफेक्ट तरीका है। इससे आप अचार को काफ़ी टाइम तक स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होता है। और ये देखिए जो पानी दिख रहा है ना आपको, ये मिर्चों का ही पानी है और नींबू का रस है और बाकी जो नमक ने पानी छोड़ा है वो है, तो इससे आपका अचार ख़राब नहीं होगा। और ये देखिए ऊपर से मैंने क्लीन फॉइल से अचारी मसाले को कवर करके रख दिया था और हमारे जो मसाले हैं चौबीस घंटे में थोड़े बहुत तो यहाँ पर सॉफ्ट हो चुके हैं। तो आप इसको ना चौबीस घंटे के बाद ही खाना शुरू कर सकते हैं, जो अचार बना के तैयार करेंगे। और स्टोर करने का एक साल तक आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं, पर स्टोर करने का पूरा तरीका भी बताऊंगा कैसे आपने इसको स्टोर करना है। पहले आपने अचारी मसाले को मिर्चों के अंदर डाल देना है और मिर्चों के साथ अच्छी तरह से अचारी मसाले को मिक्स कर लेना है। ये जो अदरक और लहसुन मैंने इसमें ऐड किया ना, टेस्ट देखिएगा आप अचार का, आप क्या ज़बरदस्त टेस्ट आता है इससे। और अच्छी तरह से देखिए अचारी मसाले को यहाँ मैंने मिक्स कर लिया है। अब अचार में एक अच्छा स्मोकी फ्लेवर और अचार को लॉन्ग टाइम तक स्टोर कैसे करते हैं, एक आपने कोयला लेना है, जला हुआ कोयला, थोड़ी सी ऊपर हींग डाल दीजिए और थोड़ा सा आपने इसके ऊपर घी डालना है। ये देखिए इस तरह से जैसे इसका अच्छे से धुआं चल पड़ेगा ना। इसके बाद आपने एक कांच का जार लेना है, एकदम सूखा जार लेना है, ऊपर से आप इसको ना कवर कर दीजिए और इसमें एक अच्छा स्मोक का फ्लेवर लाइए। ये देखिए जो धुआं रहेगा ना वो कांच के जार के अंदर आ जाएगा। और इसके बाद आपने जल्दी जल्दी जो अचार बना के रखा होगा ना इसके अंदर भर देना है। जब तक इसके अंदर धुआं रहेगा उसमें आप अचार भर दीजिए, एकदम स्मोकी फ्लेवर आएगा आपके अचार में और आपका अचार जो है ख़राब भी नहीं होगा। तो ये देखिए सारे का सारा अचार यहाँ मैंने डाल दिया है। अब अचार को हम ज़्यादा टाइम स्टोर कैसे कर सकते हैं, आपने क्या करना है, इसमें ना थोड़ा सा सरसों का तेल ऊपर से और ऐड करना है। उससे क्या होता है, जितना ऑयल ऊपर तक भरा रहेगा ना आपका अचार ना उतना ही लॉन्ग टाइम तक चलता है, वो ख़राब भी नहीं होता है। तो यही अचार को लॉन्ग टाइम तक स्टोर करने का तरीका है। ये देखिए अच्छे से ऊपर से कवर कर दीजिए और कल से खाना इसको शुरू भी कर दीजिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।